बहुत बार ऐसा होता है कि अचानक से कुछ ना कुछ खाने का मन करता है। जैसे तीसरे पैर की चाय वगैरह बनती है ना, तब ज़्यादा खाने का मन करता है। लेकिन ये मैं तीसरे पैर नहीं बना रही हूँ, ये मैं दोपहर के खाने से पहले बना रही हूँ। तो आज आपको एक बहुत ही बढ़िया नाश्ते की रेसिपी देने जा रही हूँ। तो राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। अब मैं नाश्ता बना रही हूँ तो नाश्ते में सबसे पहले चाय तो बनेगी ना। तो मैं यहाँ पर केवल चार मेंबर्स के लिए ही चाय बना रही हूँ। तो जितनी मेरे घर में ज़रूरत है इतनी मैंने यहाँ पर चाय बना ली है। चलिए, चाय की पत्ती बदल चुकी है घर में, इसमें अदरक का फ्लेवर नहीं आता है। तो आज मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अदरक को भी घिस दिया है और चाय को ना बच जाने देते हैं। कढ़ाई लेके आ गई हूँ, कढ़ाई को गैस ऑन करके रख देते हैं। जब तक तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा जब तक हम नाश्ते की तैयारी कर लेंगे। एक बर्तन ले लिया है, इसमें डाल लिया है बेसन, बारीक वाला बेसन डाला है। थोड़े से मैंने आलू लिए हैं जिनको बहुत बारीक बारीक चॉप किया है। साथ में थोड़ी सी कटी हुई मिर्च डाली है, थोड़ा सा वही अपने बेसिक मसाले जैसे थोड़ी सी हल्दी, नमक, थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ा सा यहाँ पर बेकिंग सोडा भी डाल लेंगे।
और
खाने वाला मीठा सोडा बोला जाता है जिसको। सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है तो मैंने यहाँ पर गुनगुने पानी का इस्तेमाल किया है। तो थोड़ा सा पानी डाल के कुछ इस तरीके का एक बैटर सा बना के तैयार कर लेंगे। बैटर मुझे पतला लग रहा था और थोड़ा सा कम भी लग रहा था, मतलब नाश्ता करें तो दो दो चार चार पकौड़े या पकौड़ियाँ तो हिस्से में आ ही जाने चाहिए ना। तो थोड़ा सा बेसन और डाल लिया था और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करते हुए इसको अच्छे से फेंट लिया था। मुझे यहाँ पे टाइम नहीं आया कि मैं इसको छोड़ दूंगी, तो मैंने इसको तीन चार मिनट के लिए लगातार फेंट लिया है। इधर हमारी चाय में भी अच्छे से उबाल आ चुका है, दूध डाल दिया है, उसको चढ़ा दिया है साइड वाले स्टोव पे, ठीक है ना। धीरे धीरे बनती रहेगी। कढ़ाई भी अच्छे से गर्म सी हो रही थी, यहाँ पे डाल देते हैं तेल। अक्सर मैं सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करती हूँ अपने घर में। बैटर को चार पाँच मिनट का रेस्ट मिल गया है, हल्का सा ना फ्लफी हो रहा है, ठीक है ना। देखिए इस तरीके से फूल रहा है। हाथों से इसको थोड़ा सा इस तरीके से फेंट लेते हैं। हाथों में क्या होता है ना, हमारे गुड बैक्टीरिया होते हैं जिसकी वजह से हम कोई भी चीज़ अगर फेंटते हैं ना, जैसे सूजी वगैरह कोई भी चीज़, तो वो अच्छे से फॉर्मेट हो जाती है। कहने का मतलब ये है अच्छे से बढ़िया फ्लफी हो जाती है बहुत जल्दी से। हाथों में ना एक हीट होती है हल्की हल्की सी, जिसके टेम्परेचर से जो हमारी चीज़ है ना, जो हम करना चाह रहे हैं वो जल्दी से हो जाता है बैटर वगैरह का फेंटने का काम। चाय को मैंने एक लोटे में निकाल लिया है, तेल भी अच्छे से गर्म हो गया था। तो इस तरीके से छोटे छोटे से साइज़ की ये पकौड़े टाइप यहाँ पर हम तोड़ देंगे। थोड़ा सा ना स्पेस बनाते हुए ही डा, डालेंगे। गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखेंगे, नहीं तो नाश्ता अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से एकदम से जल जाएगा, ऐसा लगेगा जैसा बन गया हो। अब ये जो पकौड़ियाँ है ना, खाने में बिल्कुल यम्मी लगती है। जैसे मैंने यहाँ पे आलू डाले हैं ना, आप इसमें कोई भी अपनी पसंद की सब्जियाँ डाल सकते हैं, यहाँ तक कि पनीर भी डाल सकते हैं, छोटा छोटा बारीक बारीक चॉप करके। बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी लगती है। भाई मेरे घर में जब भी अचानक से मन करता है ना नाश्ता वगैरह बनाने का, तो मैं इसी तरीके के नाश्ते बनाती हूँ जो कि सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है।
साइड में अगर आप देख रहे होंगे ना कढ़ाई रखी हुई, उसमें कढ़ी है। <laughs> ठीक है ना तो मैं कढ़ी बना रही थी और ये पकौड़ियाँ मैंने कढ़ी के लिए बनाई हैं। तो आप कढ़ी में भी इनको डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। एकदम हल्के फुल्के से आलू के कोफ्ते बन के तैयार हो चुके हैं। कुछ पकौड़ियाँ मैं आलू में डाल दूँगी और कुछ हम ऐसे ही चाय के साथ पी लेंगे, मन कर रहा था। तो चाय मैंने गिलासी में कर ली है, साथ में मैंने यहाँ पर सॉस ले लिया है। बेटे और बेटी मतलब दोनों को ना सॉस पसंद है, सॉस के साथ ज़्यादा खाते हैं तो इस बार लेके आ गए थे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पिज्ज़ा टॉपिंग भी रखी है, उसमें बहुत अच्छा टेस्ट होता है और मेरे पास रखी हुई थी, थाली में जगह थी तो वो मैंने यहाँ पे रख लिया है। आपकी पसंद आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो ये लीजिए हमारा इंस्टेंट एकदम बढ़िया आलू का बोंडा कोफ्ता या पकौड़ा मान सकते हो, मतलब बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैंने ना जैसे यहाँ पे रखी ना तो एकदम से ये सॉस में डल गया था, जो हमारा पिज्ज़ा टॉपिंग सॉस होता है, तो वो मैंने आपको बताया। और ये पकौड़ा ना आपको मैंने तोड़ के दिखा दिया कितना सॉफ्ट बना है और हल्की हल्की सी ना जाली भी बनी हुई है। देखिए बहुत टेस्टी लगती है खाने में, और कढ़ी के अंदर जब आप इसको डाल देते हो ना तो मज़ा ही आ जाता है खाने का।